हेलो गाइस, स्वागत है और मार्केट्स वीडियो में। जानेंगे Nifty, bank Nifty and fin Nifty कल ट्यूसडे के लिए। कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी है। एंड अगर आप देखेंगे तो बाजार ने ऑल टाइम हाई पे एक सेलिंग दिखाई है। फिन निफ्टी ने आज ऑल टाइम हाई टच किया एंड सेलिंग है। सो बाजार ऑल टाइम हाई के आसपास है। अगर आपको पुट लेना है तो आप कम क्वांटिटी में लेंगे। लेट से पुट का सेटअप बनता है, पुट का डेटा बनता है, तो आप uh, कम क्वांटिटी में लेंगे क्योंकि बाजार ऑल टाइम हाई के आसपास है, आपको उतना मूवमेंट uh, नहीं मिलेगा। सेम चीज़ है बैंक निफ्टी में, वो भी लगभग आप बोल सकते हैं ऑल टाइम हाई के आसपास है। सो बाजार को हम ऑल टाइम हाई के पास उतना एग्रेसिवली सेल नहीं करेंगे जितना कि अगर वो यहाँ पे होता या फिर यहाँ पे होता। सो आप कम क्वांटिटी में लेंगे अगर, अगर पुट का डेटा बनता है तो, एंड अगर कॉल का डेटा बनता है तो हम ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे। यहाँ पे पुट कॉल रेशियो बिल्कुल स्टैगनेंट है, मतलब बिल्कुल वन के आसपास है। अगर आप बैंक निफ्टी का ऑप्शन डेटा देखेंगे तो आपको वन के आसपास दिखेगा। अगर आप फिन निफ्टी का ऑप्शन डेटा देखेंगे तो वन के आसपास दिखेगा। ग्लोबल मार्केट आपको फ्लैट दिखेगा। एफ आई एस की तरफ से कुछ एक्शन नहीं हुआ है, फाइव हंड्रेड करोड़ जो कुछ भी नहीं है। एफ एन ओ का डेटा हमारे पास अभी तक नहीं है, पता नहीं है एन एस वाले क्यों अपडेट नहीं कर रहे हैं, मैंने सब जगह चेक कर लिया है। एफ एन ओ का डेटा ना आज का है ना कल का है, फ्राइडे का। सो, हम बाजार को एक बुलिश टू साइडवेज व्यू के साथ देख रहे हैं कल के लिए। एंड अगर आप लेवल्स बात करेंगे तो यहाँ पे मे बी ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के ऊपर रेजिस्टेंस बिल्ड हो। सो अगर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के ऊपर बाजार निकलता है, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के ऊपर पुट ओ आई बिल्ड होता है, सपोर्ट मतलब कि वहाँ पे पुट ओ आई बिल्ड हो, तो आप ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के ऊपर कॉल साइड में जा सकते हैं। आप फाइव नाइन ई में लगा सकते हैं स्कैल्पिंग के लिए। देन अगर पुट साइड की तरफ जाना है तो आपको नाइन हंड्रेड का ब्रेक ब्रेकडाउन करने का वेट करना चाहिए। ओके, सो या तो नाइन हंड्रेड टूटना चाहिए या तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड टूटना चाहिए। अगर नाइन हंड्रेड टूटता है तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे मैसिव कॉल वाई बिल्ड होना चाहिए, एंड अगर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड टूटता है तो नाइन हंड्रेड पे massive call OI put OI build होना चाहिए। I hope कि आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ। मेरे फॉलोअर्स समझेंगे कि मैं क्या बोल रहा हूँ, नए लोगों की मेरी बातें समझ में शायद ना आए। पुट वाई बिल्ड होगा मतलब कि चेंज इन वाई बिल्ड होगा। जब जब चेंज इन वाई क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा डेटा होना चाहिए पुट साइड में जाने के लिए, कॉल साइड में जाने के लिए, एंड कॉल वाई ज़्यादा होना चाहिए पुट साइड में जाने के लिए। सो, ये हमारा निफ्टी का व्यू है कि ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे पुट वाई बिल्ड होना चाहिए। आपको पता चल जाएगा धीरे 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 जब आप मार्केट को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको बिल्कुल आइडिया हो जाएगा। एंड आप बैंक निफ्टी में भी सेम, राइट। सो यहाँ पे आपको दिखेगा कि मैसिव रेजिस्टेंस कहाँ पे है, आपको बस क्लिक करना है। ये सब आप सेंसिबल में चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हम पोजिशनल वाई देखेंगे तो आपको यहाँ पे फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड पे रेजिस्टेंस दिख रहा है, हाईएस्ट वाई दिख रहा है फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड पे एंड फिफ्टी थाउजेंड पे। सो फाइव हंड्रेड को हम ऐसा रेजिस्टेंस मानेंगे। ये जो लास्ट में सेलिंग आई है पाँच सौ के ऊपर अगर बाजार निकलता है तो आप जा सकते हैं कॉल साइड की तरफ। एंड अगर 49,100 जो ये डे लो है ये टूटता है तो आप जा सकते हैं पुट साइड की तरफ। अगेन ये सिर्फ दिखाने के लेवल्स हैं, असली लेवल जो होता है वो आपका डेटा पे होता है, चेंज इन वाई पे। मैं इसी में ज़्यादा यकीन करूंगा ना कि चार्ट्स पे। एंड आप इसको ट्रेंडिंग वाइज से सेंटिमेंट चेक कर सकते हैं। फिन निफ्टी की बात करें तो आप यहाँ पे 21,900 का ऐसा सपोर्ट ले सकते हैं। सेम है ये, आई थिंक फिन निफ्टी ज़्यादा बेटर है बैंक निफ्टी से, क्योंकि जो स्ट्राइक प्राइसेस हैं वो बहुत नियर हैं। एंड ये आपके कुछ लेवल्स हैं सप्लाई डिमांड कल के लिए। मैं वेट करूंगा डेटा से क्लैरिटी के लिए। इंडिया विक्स है कि कहाँ पे इंडिया विक्स आज आई थिंक वो सेवन परसेंट अप था। सो इंडिया विक्स लगभग 23 के ऊपर निकल चुका है। मार्केट बिल्कुल वोलेटाइल होना ही नॉर्मल बात है कि आप मार्केट वोलेटाइल होगा। अगर आप वोलेटिलिटी नहीं सह सकते हैं तो मे बी आप trading ना करें, क्योंकि ये बिल्कुल नॉर्मल है, इलेक्शन का बाजार है। और जैसे जैसे काउंटिंग आएगा, जैसे जैसे कोई और न्यूज़ आएगा, ये सब बिल्कुल होना। इसको हाई विक्स बाजार बोलते हैं, वोलेटाइल बाजार बोलते हैं। एंड स्टॉप लॉस छोटा लीजिए, टारगेट्स बड़े लीजिए। आपको ऑप्शंस के प्रीमियम में स्पाइक भी दिखेंगे। सेलर हैं तो हेज करके जाइएगा। सो ये आज आज का market video. Thank you for watching and see you in the next video.